फ्रेंड्स, क्या आप अपने वेबसाइट या ब्लॉग के लिए एक .in domain name खरीदना चाहते हैं और आपने बहुत सारे वेबसाइट्स पे Domain name सर्च किया है, बट अभी तक आप कंफ्यूज्ड हैं और आपने ये डिसाइड नहीं किया है कि Domain name कहाँ से आखिर खरीदें, तो आज एक बहुत अच्छा ऑफर लेके मैं आया हूँ जिससे कि आप सिर्फ एक सौ निन्यानवे रुपये में एक .in domain name खरीद सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं आज आपको बताऊंगा कि कैसे आप एक .in domain name GoDaddy जैसे वेबसाइट से खरीद सकते हैं। बट आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें। तो वीडियो में अंत तक बने रहें फ्रेंड्स, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको पूरा बताऊंगा कि कैसे आप सिर्फ एक सौ निन्यानवे रुपये में ये Domain name खरीद सकते हैं। तो जो भी Domain name आपको चाहिए फ्रेंड्स, पहले आपको यहाँ पे इस सर्च बॉक्स में टाइप कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं अपने ब्लॉग का या फिर वेबसाइट का नाम यहाँ टाइप कर ले रहा हूँ, जो कि है Qualified Tech, और मुझे .in domain name यहाँ पे सर्च करना है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे सर्च बटन पे क्लिक किया और यहाँ देखिए ये जो Domain name है ये अवेलेबल है। अब यहाँ जो प्राइस हमें दिखा रहा है फ्रेंड्स वो है वन फोर्टी नाइन रुपीज़, ठीक है। बट एक यहाँ कैच है, नीचे आप देखिए जहाँ पे मैंने हाईलाइट किया है वहाँ लिखा हुआ है for the first year with a two year registration, मतलब कि अगर आप दो साल के लिए रजिस्टर कराएंगे तभी आपको ये फर्स्ट ईयर के लिए वन फोर्टी नाइन रुपीज़ में मिलेगा, ठीक है। तो मैंने इसे देखिए ऐड टू कार्ट पे कर दिया। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ देखिए दो साल के लिए ये प्रोडक्ट ऐड हो चुका है, ठीक है। और इसका जो फाइनल प्राइस है वो है सेवन फोर्टी एट रुपीज़। तो इसका मतलब ये है कि फर्स्ट ईयर के लिए वन फोर्टी नाइन रुपीज़ हमें देने होंगे और सेकेंड ईयर के लिए फाइव नाइन्टी नाइन रुपीज़, और टोटल प्राइस हो जा रहा है seven hundred and forty eight rupees. अब अगर आप इसे वन ईयर के लिए करेंगे तो देखिए यहाँ पे आपको फोर फोर्टी नाइन रुपीज़ देने होंगे, तभी आप इस Domain name को खरीद पाएंगे, ठीक है। तो यही यहाँ पे कैच है फ्रेंड्स। बट मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप एक साल के लिए इसे सिर्फ एक सौ निन्यानवे रुपये में खरीद पाएंगे, ठीक है। तो दो साल के लिए देखिए अगर आप खरीदते हैं तब आपको पहले ईयर के लिए वन फोर्टी नाइन मिलेगा और दूसरे ईयर के लिए फाइव नाइन्टी नाइन दे करके आपको टोटल प्राइस सेवन फोर्टी एट पे करना होगा। तो आप एक काम कीजिए, आप वन ईयर के लिए इसे ऐड कर दीजिए, ठीक है। और यहाँ पे मैंने कंटिन्यू टू कार्ट पे कर दिया है। अब यहाँ देखिए फ्रेंड्स, यहाँ आपको कुछ ऑप्शंस मिलेंगे, जैसे कि अगर आप एक ईमेल एड्रेस चाहते हैं, प्रोफेशनल ईमेल एड्रेस, तो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं या फिर आप नो थैंक्स पे क्लिक कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ नो थैंक्स पे क्लिक कर दिया है, ठीक है। लिनक्स होस्टिंग पे भी मैंने नो नो थैंक्स कर दिया है। अब फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए जो हमारे आइटम्स के कार्ट में एडेड है उसका प्राइस आप देख सकते हैं फोर फोर्टी नाइन रुपीज़ है, ठीक है, वन ईयर के लिए। और नीचे में कुछ टैक्सेस वगैरह भी लगे हैं, वो भी आप देख सकते हैं। और टोटल जो प्राइस आ रहा है वो है five hundred and sixteen rupees thirty five पैसा, ठीक है। तो ये प्राइस यहाँ पे दिख रहा है। तो आपको क्या करना है, यहाँ हैव ए प्रोमो कोड पे क्लिक करना है और एक प्रोमो कोड मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। उस प्रोमो कोड को आपको कॉपी करके यहाँ पे टाइप कर देना है या फिर उसे पेस्ट कर देना है और अप्लाई पे क्लिक कर देना है। ये प्रोमो कोड अप्लाई करते ही आपको एक अच्छा खासा डिस्काउंट मिल जाएगा यहाँ पे। और यहाँ देखिए जो फाइनल प्राइस हो चुका है फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं Domain name का हो गया है वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ और टैक्सेस यहाँ पे है twenty nine rupees eighty five पैसा, जो कि मिला करके टोटल ऐड करके ये हो रहा है two twenty eight rupees eighty five पैसा। ये हमारा फाइनल प्राइस हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए जो Domain name हमें मिल रहा है वो सिर्फ हंड्रेड एंड नाइन्टी नाइन रुपीज़ में हमें मिल जा रहा है। तो ये प्रोमो कोड आपको यहाँ पे ऐड करना है। अब देखिए यहाँ लेफ्ट साइड में आप देख सकते हैं कि क्रिएट एन अकाउंट, तो अगर आप फर्स्ट टाइम यूज़र हैं तो आपको यहाँ पे लॉगिन करने का ऑप्शन आ, मिल जाएगा और साइन अप करने का भी ऑप्शन मिलेगा। ठीक है, तो आप यहाँ पे साइन अप कर लीजिए, या तो गूगल अकाउंट से आप साइन अप कर सकते हैं या फेसबुक अकाउंट से। वो करने के बाद आपको नेक्स्ट पेज में देखिए यहाँ पे बिलिंग इन्फॉर्मेशन एंटर करना होगा, जैसे कि अपने कंट्री को आपको सिलेक्ट करना होगा, अपना नाम, फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, अपना मोबाइल नंबर। यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन है कनेक्ट विद व्हाट्सएप, इसे आप एग्री भी कर सकते हैं या फिर डिक्लाइन भी कर सकते हैं। उसके बाद नीचे अपना एड्रेस वगैरह आप सारा कुछ फिल कर दीजिए, स्टेट, सिटी, और यहाँ फाइनली सेव पे क्लिक कर दीजिए। सेव पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे पेमेंट पेज आ जाएगा, जहाँ पे आपको अपना पेमेंट डिटेल्स एंटर करना होगा कि किस मीडियम से आप पेमेंट करना चाहते हैं, क्रेडिट कार्ड से, डेबिट कार्ड से, नेट बैंकिंग से, वो सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो आप यहाँ पे सिंपली पेमेंट करके इस डोमेन, इस Domain name को two hundred and thirty four rupees and eighty two पैसा में आप खरीद सकते हैं। तो यही वो टेक्निक है फ्रेंड जिससे कि आप Godaddy जैसे वेबसाइट से आकर के ये domain name one ninety nine rupees में खरीद सकते हैं। तो thank you very much friends for watching this video and please subscribe.